देखिए सर, OEM PANEL, पहला कि OEM कौन लोग बनेंगे, उसके रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या हमें लगेगा, ये सबसे पहले हम लोग डिस्कशन करते हैं। तो OEM PANEL के लिए आपके पास मैन्युफैक्चरिंग यूनिट होना चाहिए। यदि आपके पास किसी चीज़ का मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है और उससे रिलेवेंट गवर्नमेंट को जो लगने वाले डॉक्यूमेंट्स हैं, तो आप GEM पे OEM बन सकते हैं, है ना। कोई भी प्रोडक्ट कोई भी कैटेगरी में आप OEM बन सकते हैं। तो OEM बनने के लिए डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लगेगा, तो मैंने OEM बनने के लिए आपको डॉक्यूमेंट्स का लिस्ट यहाँ से दिखा रहा हूँ। ये देखो, ये मेरा वेबसाइट है tender solution dot co dot in. यहाँ पे यदि हम जाएँगे GEM स्टडी मटेरियल, तो यहाँ पे आपको GEM OEM PANEL documents list, जिसे इसको हम लोग VENDOR ASSESSMENT भी बोलते हैं, यहाँ पे हमें पूरा डॉक्यूमेंट का लिस्ट मिल जाता है। पहले डॉक्यूमेंट्स का लिस्ट देख लेते हैं। Check list for documents for desktop assessment. ये जो डेस्कटॉप असेसमेंट बोलते हैं, इसी को हम लोग डॉक्यूमेंट का लिस्ट से जानते हैं। जैसे जीएसटी का सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, यदि आपका पास इनकॉर्पोरेशन का सर्टिफिकेट नहीं है, आपकी कंपनी प्राइवेट लिमिटेड, लिमिटेड या एलएलपी नहीं है, तो आप यहाँ पे शॉप एक्ट या उद्यम का सर्टिफिकेट देंगे। जो आपके कैटलॉग है, list of catalogue regular item, मतलब आपके कैटलॉग जो प्रोडक्ट होंगे उसके डिटेल्स, है ना। यदि आप कोई कस्टमाइजेशन आइटम है, कस्टमाइज करते हैं तो उसके कैटलॉग का डिटेल्स। यदि इस प्रोडक्ट को कोई क्वालिटी के रिगार्डिंग सर्टिफिकेट की जरूरत है, जरूरत है तो क्वालिटी सर्टिफिकेट, अदरवाइज ये मैंडेटरी नहीं रहेगा। कोई अदर लाइसेंस यदि अवेलेबल है, यदि इस जो प्रोडक्ट आप मैन्युफैक्चरिंग करते हैं उसको कोई अदर और लाइसेंस लगता है तो वो भी लाइसेंस आपको लेना पड़ेगा, या फिर बीआईएस की जरूरत है तो बीआईएस लेना पड़ेगा। जैसे कोई इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट हो या इलेक्ट्रिकल के प्रोडक्ट्स हो, एलईडी लाइट्स वगैरह, टीवी, है ना, प्रिंटर, कोई भी ऐसे इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट जिसको बीआईएस सर्टिफिकेट लगता है, या सोलर पैनल वगैरह, तो यहाँ पे बीआईएस लगता है, तो उसके केस में आपके पास बीआईएस सर्टिफिकेट होना ही चाहिए, अदरवाइज ये भी आपके लिए मैंडेटरी नहीं रहेगा। टेस्ट रिपोर्ट ये भी मैंडेटरी नहीं है, यदि आपके प्रोडक्ट के लिए टेस्ट रिपोर्ट का होना जरूरी है तो लगेगा, अदरवाइज नहीं लगेगा। वर्क ऑर्डर ये मैंडेटरी नहीं है, है तो दे सकते हैं, नहीं तो ये जो आपके पास है ये दोनों ऑप्शंस 9 और 10 आपके लिए मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स नहीं है, ऑप्शनल है, नहीं रहा तो भी चलेगा। एक अंडरटेकिंग देना पड़ेगा कि आप ब्लैकलिस्टेड नहीं हो, इसके फॉर्मेट वगैरह आपको शायद हमारी टीम आपको प्रोवाइड कर चुका है।
ये तो आपका मैन्युफैक्चरिंग साइड, यदि आपका जीएसटी सर्टिफिकेट आपकी कंपनी का और मैन्युफैक्चरिंग साइड जो मैन्युफैक्चरिंग करते हैं वो दो अलग अलग जीएसटी है तो अलग अलग जीएसटी लगेगा। यदि यही जीएसटी आपके मैन्युफैक्चरिंग पे लगता है तो मैन्युफैक्चरिंग का ही लगेगा। यदि मैन्युफैक्चरिंग साइड का जीएसटी अलग है तो आपको उसके रिगार्डिंग और दूसरा कोई प्रूफ नहीं देना पड़ेगा। यदि मैन्युफैक्चरिंग साइड का जीएसटी नहीं है आपके पास तो यहाँ का कोई, जहाँ मैन्युफैक्चरिंग साइड है वहाँ का कोई लाइट बिल वगैरह वो आपके नाम से, कंपनी के नाम से, और यदि कंपनी प्रोपराइटर है तो आपके नाम से एटलीस्ट होना चाहिए या कंपनी के नाम से लाइट बिल होना चाहिए। वो एड्रेस प्रूफ के तौर पे यूज करना पड़ेगा और जीएसटी सर्टिफिकेट है तो फिर वही एड्रेस प्रूफ का काम कर जाएगा। एक प्रोसेस फ्लो डायग्राम देना पड़ेगा, मतलब रॉ मटेरियल मिलने से कस्टमर को डिलीवरी करने तक आपका प्रोडक्ट किस तरीके से पूरा यूनिट में काम करता है, ये इसका पूरा डिटेल्स आपको सबमिट करना पड़ेगा। वही प्रोसेस फ्लो डायग्राम का ये document show monthly production capacity, आपका मंथली प्रोडक्शन कैपेसिटी कितना है उसके रिगार्डिंग आपको एक मतलब जो भी एक्सेल शीट में बना के पीडीएफ बना के अपलोड करना पड़ेगा। एक सेल्फ डिक्लेरेशन देना पड़ेगा जो आपकी कंपनी का इफिशियंसी कितना है वो आपको लेटर हेड पे देना पड़ता है। क्वालिटी एश्योरेंस सर्टिफिकेट जिसको क्यू ओ एस ओ पी बोलते हैं, यदि इसके रिगार्डिंग कोई आईएसओ वगैरह लेके रखे हैं तो वेल एंड गुड, यदि आपको प्रोडक्ट को नेसेसरी है तो, अदरवाइज यहाँ पर भी आपके लिए मैंडेटरी नहीं रहेगा। Documents part wise inspection process ये भी जरूरत नहीं पड़ता है। इनवॉइस वगैरह भी नहीं लगेगा, यदि आपके टेरिटरी ऑपरेशंस हैं तो भी जरूरत नहीं, आप इसको नॉट एप्लीकेबल भी कर सकते हैं। एसओपी की आपको जरूरत नहीं है। लिस्ट ऑफ सप्लायर ये आपको जरूर लगता है, आपको एक लिस्ट ऑफ सप्लायर देना पड़ेगा, मतलब आपका प्रोडक्ट कहाँ कहाँ देते हो उनका नाम और एड्रेस के साथ, और लास्ट आपने क्वांटिटी कितना सप्लाई किया था, हो सकता है इसका वर्क ऑर्डर का कॉपी भी है ना। रिजेक्टेड जो आपका प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग के बाद रिजेक्ट हो जाता है उसका रिजेक्टेड मटेरियल का क्या करता है, उसका हैंडलिंग का पूरा प्रोसीजर, कस्टमर के कंप्लेंट्स लॉग्स उसके आपको मेंटेन करने के डिटेल्स, सेफ्टी स्टैंडर्ड को आप किस तरीके से फॉलो करते हो, वारंटी वगैरह यदि आपका प्रोडक्ट का है तो उसको किस तरीके से फॉलो करते हैं। बाकी ये भी सभी चीजें आपके लिए मैंडेटरी नहीं, जैसे R and D team, research and development team आपके प्रोडक्ट में को लगता है तो जरूरत है, अदरवाइज ये मैंडेटरी नहीं है। हाँ, documents of patent, copyright and trademark, यदि आपके पास ट्रेडमार्क है तो भी चलेगा, नहीं है तो भी आप अपना प्रोडक्ट लिस्टिंग कर सकते हैं। हाँ, कुछ पिक्चर्स जरूर लगेंगे डेवलप के लिए, आपके प्रोडक्ट के पूरे डिटेल्स के लिए जो भी पिक्चर्स हैं आपके फैक्ट्री का, ये सभी चीजें आपको जरूर देना पड़ेगा। तो ये पूरे डॉक्यूमेंट्स के लिस्ट है, उसमें से बहुत सारी चीजें मैंडेटरी है, बहुत सारी चीजें मैंडेटरी नहीं है, डिपेंड अपॉन आपके प्रोडक्ट, आपके प्रोडक्ट को क्या चीजें लगता है उसके हिसाब से वो मैंडेटरी होगा, अदरवाइज वो मैंडेटरी नहीं होगा। ये सभी चीजें गवर्नमेंट के रूल्स को ही फॉलो करता है। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए तौर पे हम लोग यदि ले लेंगे तो एनएसआईसी, यदि आपने एनएसआईसी का सर्टिफिकेट बनाया है मैन्युफैक्चरिंग के तौर पे, तो जो जो डॉक्यूमेंट्स आपके लिए मैंडेटरी होता है यहाँ पे वही सब चीजें डॉक्यूमेंट्स आपके लिए मैंडेटरी होगा। बोलिए, किसी को पहले डेस्कटॉप ASSESSMENT में कोई डाउट्स है, कुछ पूछना है तो बताइए।
Hello sir.
हाँ बोलिए।
सर अ, मैं किसी से मैन्युफैक्चरिंग करके market manufacture by X Y Z marketed by me ऐसा होगा तो?
हाँ, ऐसा होगा तो फिर ट्रेडमार्क आपके नाम से होना चाहिए।
जी।
ट्रेडमार्क, उस प्रोडक्ट का ट्रेडमार्क आपके नाम से होना चाहिए। वो, वो आपको एक ऑथराइज लेटर देना चाहिए, उसके पास से एक ऑथराइज लेटर होना चाहिए। ऑथराइज लेटर बोलना गलत होगा, एक्चुअली वो बोलते हैं कि एग्रीमेंट, जो आपका जो प्रोडक्ट है वो आप वहाँ से मैन्युफैक्चरिंग करवा के लेते हो।
एग्रीमेंट।
यहाँ पे कुछ चीजें बदल जाएगा इस कंडीशन में, जैसे कि हम लोग जो आपका मैन्युफैक्चरिंग एड्रेस बोले थे, यहाँ पे देखो ये document list for manufacturing site, यहाँ पे फिर उसका डॉक्यूमेंट्स लगेगा और पूरा फैक्ट्री का विजिट फिर उनके, उनके पास से आपको करवा के लेना पड़ेगा।
जी। जी।
प्रोसेस फ्लो डायग्राम भी वही देंगे क्योंकि आपके पास इसका नहीं रहेगा, है ना। तो ये सब चीजें फिर उनके पास से आएगा।
ओके जी सर।
लिस्ट ऑफ सप्लायर ये सब आपका रहेगा। यदि इस प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए कोई भी क्वालिटी वगैरह सर्टिफिकेशन लगता है तो आपका भी होना चाहिए, उनके पास भी होना चाहिए।
जी सर। ओके।
तो इस कंडीशन में भी आप OEM बन सकते हो, पर इसमें मस्ट, मतलब मस्ट है कि आपके पास ट्रेडमार्क होना चाहिए।
बस। जी सर।
क्लियर है?
Yes sir.
चलिए अब इसमें समझते हैं कि वेंडर ASSESSMENT जो हम लोग ये डॉक्यूमेंट्स हैं, ये डॉक्यूमेंट्स वगैरह या फिर जो वीडियो ASSESSMENT है, जैसे कि इसमें दो पार्ट होता है। पहला डेस्कटॉप ASSESSMENT जिसमें ये सभी डॉक्यूमेंट्स को वेरिफिकेशन किया जाता है। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होने के बाद आपका वीडियो ASSESSMENT के थ्रू से, मतलब वो लोग ऑनलाइन वीडियो ASSESSMENT से आपके पूरे फैक्ट्री को विजिट करते हैं, पूरे फैक्ट्री को ऑनलाइन, वो भी जियो टैग से। मतलब आपने जो मैन्युफैक्चरिंग साइट का एड्रेस दिया है वो उसी लोकेशन पे आपका पूरा मैन्युफैक्चरिंग का साइट विजिट किया जाएगा, सब कुछ चेक किया जाएगा, प्लांट एंड मशीनरी वगैरह सब। तो ये जो चीजें होगा ये दो पार्ट में होता है। ये दोनों पार्ट के बाद आपको OEM PANEL मिलता है। तो यहाँ पे ये दोनों पैनल बाईपास हो जाएगा, डेस्कटॉप ASSESSMENT भी और वीडियो ASSESSMENT भी, ये दोनों भी आपको करवाने की जरूरत नहीं है। पर उसके लिए आपके पास क्या-क्या DETAILS लगेगा, कौन-कौन इसको एग्जम्पशन मिलेगा इसमें से। तो यदि आप सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट हो या फिर पीएसयूज कंपनी है तो, या फिर आपके पास बीआईएस का लाइसेंस है तब भी, आप सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट के अंडर कोई अथॉरिटी की तरह काम करते हैं तब भी नहीं लगेगा, है ना। रजिस्टर्ड सोसाइटी ट्रस्ट या अदर बॉडीज हैं तब भी नहीं लगेगा, जो गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करता हो।
यदि आप वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो भी नहीं लगेगा, उसके लिए आपको मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ से, फैमिली वेलफेयर से आपको एक लेटर लेना पड़ेगा, मतलब उनका एक अप्रूवल लेटर होना चाहिए। ड्रग या मेडिसिन मैन्युफैक्चरर है तो नोटराइज अंडरटेकिंग के थ्रू से आप ड्रग या मैन्युफैक्चरिंग का OEM बन सकते हैं। मेडिकल डिवाइस यदि आपका है तो वैलिड मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस होना चाहिए, इसके थ्रू से आप OEM बन सकते हैं। इस ये सब केस में आपका कोई भी डॉक्यूमेंट्स या वीडियो ASSESSMENT नहीं होगा और आपको तुरंत OEM मिल जाएगा। ये प्रोसेस में आपको OEM बनने के लिए मैक्सिमम टेन डेज का टाइम लगता है, पर ऊपर वाले प्रोसेस में जिसमें हम दोनों वेरिफिकेशन कराते हैं, ये प्रोसेस में आपको OEM बनने के लिए अप्रोक्सीमेटली थर्टी डेज का टाइम लगेगा, जिसमें टू स्टेज होंगे, पहला डेस्कटॉप ASSESSMENT, दूसरा वीडियो ASSESSMENT। और इसके कुछ फीस भी होते हैं जो 1900 से चालू होके 5500 के बीच लगता है। जब अप्लाई करेंगे तभी वो बताएगा कि आपको कितना लगने वाला है। बोलिए, कोई डाउट्स है, कुछ पूछना है तो बताइए।
सर इसमें OEM में मोस्टली कौन कौन से प्रोडक्ट प्रोडक्ट होते हैं सर?
सभी, कोई भी प्रोडक्ट जिसका आप मैन्युफैक्चरिंग करते हैं उसमें आप OEM बन सकते हैं। चलिए तो फिर हम लोग अप्लाई करने का तरीका देखते हैं। अप्लाई कैसे करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे माय अकाउंट, यहाँ पे जाएँगे और यहाँ पे VENDOR ASSESSMENT है, जो हम लोग यही पार्ट छोड़ दिए थे। तो VENDOR ASSESSMENT में जाके यदि एग्जम्पशन में अप्लाई कर रहे हो तो यहाँ से अप्लाई करोगे, एग्जम्पशन में अप्लाई नहीं कर रहे हैं तो फिर आप डायरेक्ट यहाँ से न्यू ASSESSMENT रिक्वेस्ट पे अप्लाई करोगे। ठीक है, आप एज ए मैन्युफैक्चरर और इनिशिएट, ये आपका पूरा डिटेल्स यहाँ पे आ जाएगा। एडिशनल एक कॉन्टैक्ट नंबर और एक ईमेल आईडी आपको यहाँ देना है। बैंक अकाउंट आपके प्रोफाइल से आ जाएगा। कैटेगरी डिटेल्स, आप यहाँ पे अपना कैटेगरी डिटेल्स शेयर करेंगे कि किस किस कैटेगरी में आप मैन्युफैक्चरिंग हो, मतलब आपके पास फैक्ट्री किस चीज का है जिसमें आपका मैन्युफैक्चरिंग क्या क्या प्रोडक्ट बनता है। मान लीजिए मैं प्लास्टिक के अप्रोक्सीमेटली सभी चीजें बनाता हूँ, तो जैसे चेयर भी बनाता हूँ, प्लास्टिक चेयर। तो आपको पहले गूगल, मतलब गूगल पे नहीं, GEM पे सर्च करना पड़ेगा कि आप किस किस कैटेगरी में OEM बनना चाहते हो। तो प्लास्टिक चेयर, इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल्स तो मैं वही लिख देता हूँ, plastic chair. Production capacity per month आपका कितना है, तो इसका पर मंथ हम 2000 निकाल देते हैं। और क्या बनाते हैं, टॉयज भी बना देते हैं हम लोग। अब टॉयज के कितने कैटेगरी है देखो, अलग अलग, ये आपको जाके वहां पहले सर्च कर लेना पड़ेगा। टॉयज एंड गेम्स ये भी बना देता हूं।
ऑल टॉयज, इसके मैन्युफैक्चरिंग पाँच हजार तक हो जाता है मेरा। और क्या, यदि आप मल्टीपल कैटेगरीज में उतरना चाहते हो तो मल्टीपल कैटेगरी भी यूज कर सकते हो। और प्लास्टिक बोतल, यदि आप प्लास्टिक की चीजें बनाते हैं तो आ, प्लास्टिक के रिगार्डिंग देखो और भी है, जैसे पाउच भी बनाते हैं तो पाउच भी ले सकते हैं, है ना। तो जो जो चीजें आप बनाते हैं उसके हिसाब से वो, वो कैटेगरी में आप ओईएम एक साथ अप्लाई कर सकते हैं। और भी ओईएम में और भी कोई कैटेगरी में आपका एक ही मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में अलग-अलग प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चरिंग होता है, तो आप ये सभी चीजें कर सकते हैं। और करने के बाद सेव DETAILS, सोल्ड DETAILS आपको यूजफुल नहीं है, मतलब आप नहीं करेंगे तो भी चल जाएगा। सेव प्रोसेस सबमिट कीजिए। आईटीआर भी आपका पहले से प्रोफाइल से आ जाएगा, मेरे पास कोई आईटीआर अपडेट नहीं है इसलिए यहाँ नहीं दिखाया। प्रोसीड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे सबमिट कर देंगे। सबमिट इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि वेंडर प्रोफाइल में हम लोगों ने एक एडिशनल ईमेल आईडी हमने नहीं डाला है। ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर डालते तो यहाँ सबमिट पे क्लिक करते कि ये सबमिट हो जाता। बोलिए, इसमें अप्लाई करने को लेके किसी को कुछ पूछना है, कोई डाउट है तो बताइए।
सर आपने इतना सारा सर्टिफिकेट
सर ए,
बोलिए।
हाँ सर इतनी आपने सर जो वेंडर दिखाया सर इतने इतना जल्दी हो गया वो वहाँ पे आपने सर्टिफिकेट तो बहुत सारा रिक्वायरमेंट दिखा रहे थे सर ओईएम के लिए।
अभी तक जहाँ तक हम बता रहे वहाँ तक में कोई डाउट्स है तो पूछने के लिए बोला।
नहीं सर।
बोलिए सर, किसी को यहाँ तक में अप्लाई करने को लेके कोई डाउट्स है?
नहीं सर।
ठीक है, जैसे आप यहाँ पे सबमिट करेंगे वहीं से आपको एक राइट्स का मेल आएगा। हो सकता है इस आप मेल को आने को लो दो दिन का टाइम लग सकता है। राइट्स की तरफ से एक मेल आएगा आपको, उसमें एक अलग से आपको आईडी और पासवर्ड मिलेगा राइट्स का, है ना। राइट्स सेवा डॉट कॉम ये उनका वेबसाइट है। वेबसाइट भी रहेगा, सब कुछ DETAILS रहेगा, इसमें ईमेल आईडी कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है। आप यहाँ पे क्लिक करो, जैसे कि मैं इसको लॉग आउट कर देता हूँ और मैं फिर से लॉग इन करता हूँ, देखो ठीक है, ये मेरा आईडी और पासवर्ड है, इसको मैं यहाँ से लॉग इन कर लेता हूँ। लॉग इन किया तो यहाँ पे ओईएम आ गया, ओईएम आ गया तो यहाँ से हम लोग एडिट करके एक एक सभी डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करेंगे, जो जो डॉक्यूमेंट्स मैंने यहाँ पे बताया था। चेक लिस्ट फॉर डॉक्यूमेंट्स, ये राइट्स का वेबसाइट है। पार्ट ए में दो, पार्ट बी का एक, DETAILS ऑफ ओनरशिप, डॉक्यूमेंट्स और अदर्स। ये टोटल सिक्स पार्ट में अलग-अलग तरीके से आपको डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है, जो मैंने आपको यहाँ पे बताया था। ये सभी डॉक्यूमेंट्स का डिमांड यहाँ पे रहेगा और आपको वो सभी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे अपलोड करने हैं। जैसे पहला पार्ट ए इंफॉर्मेशन, इसमें कोई डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने की जरूरत नहीं है। एक है आपका जीएसटी सर्टिफिकेट जो आपका कंपनी का होगा। दूसरा यहाँ पे आपके कंपनी का एड्रेस का प्रूफ, ये दो ही चीज आपको यहाँ पे अपलोड करना है। बाकी यहाँ पे ऑटोमेटिकली सब कुछ फिल किया होगा, ना आपको कुछ फिल करना है ना कुछ, ये सब कुछ पहले से आपका फिल किया हुआ रहेगा। बोलिए, किसी को इसमें डाउट है कुछ?
सर ये राइट्स के रिगार्डिंग कुछ जानकारी मिलेगी?
राइट्स के रिगार्डिंग कुछ जानकारी मतलब नहीं समझा।
सर जैसे जैसे अ, वहाँ VENDOR ASSESMENT में फिल किए तो जो आईडी पासवर्ड राइट्स प्रोवाइड करेंगे वो कैसे मतलब ऑटोमेटिकली रजिस्ट्रेशन करने
हाँ, वो आपको मेल से आ जाएगा ना, वहाँ अप्लाई करेंगे तो दो दिन के अंदर आपके मेल में आ जाएगा आईडी पासवर्ड।
Okay sir.
ठीक है, सेकंड पार्ट प्रोडक्ट DETAILS, ये आपके हम लोगों ने इतने सारे प्रोडक्ट के लिए अप्लाई किया है, देखो इतने सारे कैटेगरी के लिए एक साथ अप्लाई किया है, टोटल 28 कैटेगरीज है। तो ये अप्लाई किया है, इसके रिगार्डिंग डॉक्यूमेंट्स जैसे लिस्ट ऑफ रेगुलर आइटम, इसके कैटलॉग के प्रोडक्ट अपलोड करना है। कैटलॉग कैसे करना है वो भी देख लो, मैं आपको डाउनलोड करके इसका कैटलॉग दिखा देता हूँ। ये मेरे पास ये सब प्रोडक्ट है, तो पिक्चर, उसका नाम और उसके बारे में थोड़ा डिस्क्रिप्शन, ऐसे हर एक प्रोडक्ट का, और हर चीज आपके लेटर हेड में होना चाहिए, नीचे आपका सील और साइन होना चाहिए, ऐसा देखो। ठीक है, तो हम लोगों ने 26 कैटेगरी का अप्लाई किया है, हर एक का एक एक फोटो मैंने डाल दिया है। ये आपके कैटलॉग है, तो इस तरीके से आपको कैटलॉग का डालना है। क्वालिटी के रिगार्डिंग कोई सर्टिफिकेशन यदि है तो लगेगा, नहीं है तो नहीं लगेगा। तो जो जो प्रोडक्ट के लिए क्वालिटी का सर्टिफिकेशन की जरूरत है वो आप दे सकते हैं, नहीं तो नो करके छोड़ सकते हैं। कोई लाइसेंस की जरूरत है तो भी आपको एप्लीकेबल है, नहीं है तो छोड़ देंगे। एक्सपीरियंस हमने पहले बोला था मैंडेटरी नहीं है, तो आप इसको पूरा का पूरा छोड़ सकते हैं। हाँ, आपके अंडरटेकिंग जो ब्लैकलिस्टेड नहीं हो, इसके लिए आपको यहाँ पे एक फॉर्मेट दिया हुआ है, ये फॉर्मेट में आपको यहाँ पे अप्लाई करके यहाँ पे देना है। जो हम सेल्फ डिक्लेरेशन करते हैं ये भी आपके लेटर हेड में कि मैं ब्लैकलिस्टेड नहीं हूँ, सील और साइन के साथ। बाकी जब आपके पास एक्सपीरियंस ही नहीं है तो गवर्नमेंट ऑर्डर और ये भी आपके लिए मैंडेटरी नहीं होगा, आप इसको जीरो जीरो कर सकते हैं और ये आईटीआर का पार्ट ऑटोमेटिकली आपके वहाँ से फिल होके इधर डायरेक्ट आ जाएगा। ये है second part, part A product DETAILS। बोलो सेकंड पार्ट में किसी को कुछ पूछना है, कोई डाउट से तो बताओ। आते हैं फिर थर्ड पार्ट में product DETAILS of the firm, मतलब अब आपको जो भी इंफॉर्मेशन होगा आपके कंपनी का होगा। कंपनी का मतलब मैन्युफैक्चरिंग साइड का और आपके कंपनी का, दोनों का।
पहला है बेसिक इंफॉर्मेशन, क्या आपका प्रोडक्शन एक ही जगह पे होता है या अलग अलग जगह पे? यस, एक ही जगह पे होता है। तो आपका प्रोडक्शन जहाँ होता है उसका एड्रेस, यदि आप थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चरिंग करवाते हो तो उनका एड्रेस और उनका एड्रेस प्रूफ, यदि आपका खुद का है तो आपका प्रूफ, है ना। एड्रेस में सिर्फ लाइट बिल ही चलता है, दूसरा कोई मैंने मतलब यार सॉरी लाइट बिल या जीएसटी सर्टिफिकेट यही देना पड़ेगा, दूसरा वो लोग एक्सेप्ट नहीं करते हैं जो भी आप प्रूफ देंगे। ये आपका शॉप एक्ट वगैरह नहीं वैलिड होगा, इसलिए यहाँ पे देखो एनसी दे दिया इसको, तो ये एप्लीकेबल नहीं होगा। Light bill of the granted grandfather name बोला है, तो यदि आप ग्रैंडफादर के नाम पे हैं तो आपको एक जो आपने उससे रेंट पे लिया है उसके लिए एक एफिडेविट करवा के देना पड़ेगा। जीएसटी सर्टिफिकेट यदि वहाँ का है तो जीएसटी सर्टिफिकेट, यदि सेम है तो आप सिर्फ जीएसटी सर्टिफिकेट का डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दो। प्रोडक्शन कैपेबिलिटी, यही है process flow diagram. Process flow diagram कैसा होता है वो देखो, ये सब आपके लिए मैंडेटरी रहेगा। मैन्युफैक्चरिंग फेज है, ये हमारा हमारा स्टार्ट हुआ शोरूम एंड ऑफिस में आया, order receive from purchase and material, है ना, वहाँ से रॉ मटेरियल आया, रॉ मटेरियल एरिया में आया, मशीनरी एरिया में गया और स्टार्ट प्रोडक्शन हुआ। पाउडर कोटिंग के लिए यदि गया तो पाउडर कोटिंग हो गया, फिनिशिंग एरिया में गया, असेंबली हुआ, पैकेजिंग हुआ और डिलीवरी हो गया। इस तरीके से आपका प्रोडक्ट का पूरा डिटेल्स आपको यहाँ पे लिख के देना पड़ेगा। इसको बोलते हैं प्रोसेस फ्लो डायग्राम। जो जो मशीनरीज इन्वॉल्व हो रहे हैं मैन्युफैक्चरिंग के लिए उसका पूरा लिस्ट विद पिक्चर्स एंड हो सकता है तो मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी भी, जैसे रॉ मटेरियल एरिया में number of machine, machineries area में ये सब मशीन है उसकी क्वांटिटी इतनी है, फिनिशिंग एरिया में ये ये मशीन से इनकी क्वांटिटी इतनी है, ये पूरा डिटेल दिखा है और इसके साथ इसके पिक्चर्स भी, कौन सा एरिया का कौन कौन सा फोटो है और उसका नाम क्या है, और सब चीज याद से आपके लेटर हेड में हर पेज पे सील एंड साइन होगा। बाकी क्वालिटी, सप्लायर्स ये सब उतना मैंडेटरी नहीं है, आप चाहे तो इसको ऑप्शनल की तरह छोड़ भी सकते हैं। बोलिए कोई डाउट्स है details ऑफ द फॉर्म में? उसके बाद details ऑफ द ओनरशिप, यहाँ पे आपको एक फॉर्मेट मिलेगा, यहाँ पर दो फॉर्मेट है, ये दोनों फॉर्मेट में आपको आपका पूरा डिटेल्स डाल के देना पड़ेगा। उसके बाद बेनिफिशियरी डिक्लेरेशन का भी एक फॉर्मेट है, वो भी फॉर्मेट में आपको देना पड़ेगा। देखो मैं उसका पूरा डिटेल्स भरा हुआ ही फिल करके आपको दिखाता हूँ। ये देखो, ये चार पेज का डॉक्यूमेंट्स है। पहले वाला कौन सा, ये फॉर्म के कैटेगरी का, तो ये आपको फॉर्मेट मिल जाएगा। यहाँ पे आपके कंपनी का पूरा डिटेल्स, एनेक्सचर वन बोल के, ब्रांड का नाम, वेबसाइट, उद्यम नंबर, ये पूरा डिटेल्स आपको देना पड़ता है। और यहाँ पे एनेक्सचर टू जिसमें अंडरटेकिंग होता है, ये आपको पूरा देना पड़ता है।
और बेनिफिशरी डिक्लेरेशन, यहाँ का भी एक फॉर्मेट है, वो फॉर्मेट में आपको लेटर हेड पे देना पड़ता है। ये आपके, सॉरी, ये आपके हंड्रेड रुपीज के स्टाम्प पेपर पे है अंडरटेकिंग, जिसमें आप डिक्लेरेशन एक देंगे कि आपके जो भी रूल्स हैं उनको फॉलो करेंगे, कंप्लायंस को फॉलो करेंगे। इसके सबके फॉर्मेट यहाँ पे मिल जाएगा आपको। ट्रांसपोर्ट और टेक्नोलॉजी, यदि आप ट्रांसपोर्ट टेक्नोलॉजी है तो यस कीजिए, नहीं तो नो करके छोड़ दीजिए, यह भी आपके लिए मैंडेटरी नहीं है। डॉक्यूमेंट्स, जो ओनर होगा, name of the owner and nationality, उनका आधार कार्ड का कॉपी, और ये छोड़ के अदर्स में कोई डॉक्यूमेंट्स चाहिए तो अपलोड कर सकते हैं, अदरवाइज छोड़ सकते हैं। ये होने के बाद आपको एक पेमेंट करना पड़ेगा, है ना, सबमिट करने के बाद एक पेमेंट करना पड़ेगा। पेमेंट करने के बाद यहाँ पे आपको एक रिपोर्ट जनरेट हो जाएगा, जो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, जो आपके प्रोडक्ट का पूरा एक रिपोर्ट होता है। इसको VENDOR ASSESSMENT का रिपोर्ट बोलते हैं। देखो इस तरीके से पूरा इंस्पेक्शन का एक रिपोर्ट होता है, उसमें आपको पूरा डिटेल्स आपको बता देगा। यदि कुछ रिमार्क्स वगैरह है सेक्शन ए में डेस्कटॉप असेसमेंट में, तो ये पूरा आपका एक रिपोर्ट जनरेट करवा देता है वो लोग। देखो कौन सा वैलिड है, कौन सा इनवैलिड है, मतलब इस कैटेगरी में आपको ऑथराइजेशन OEM PANEL मिल जाएगा, इस कैटेगरी में आपको OEM PANEL नहीं मिलेगा, इसमें कोई प्रॉब्लम आया है। ये सभी कुछ यहाँ पे लिखा हुआ मिल जाएगा। ये पूरा डिटेल जो आपका वीडियो कॉलिंग के थ्रू से हुआ था, ये आपसे ऐसा आधार कार्ड का डिटेल्स मांगा था। वहाँ पे देखो डेट जो आपका है, कितना आपका मतलब लोकेशन सेम लोकेशन पे हो कि नहीं वो भी दिखा रहा है। ये देखो इस तरीके से आपका फोटो फैक्ट्री का, जहाँ स्टोरेज की हो मटेरियल उसका पूरा डिटेल्स, इस तरीके से यहाँ पे वीडियो कॉलिंग से ये सब हुआ है। देखो दिख रहा है, ये सब ऑनलाइन जो वेरिफिकेशन हुआ है उससे सब कुछ हुआ है, ये पास्ट हो चुका है, ये काम करते हुए आदमी, इस तरीके से आपका एक रिपोर्ट जनरेट होगा पूरा वीडियो असेसमेंट होने के बाद। और जैसे ही हो जाएगा ये कंप्लीट, आपको OEM PANEL मिल जाएगा। OEM PANEL मिलने के बाद फिर आप ब्रांड डालेंगे। इसने कितना पेमेंट किया है वो देखना चाहेंगे तो वो भी हमें यहाँ पे दिख जाएगा। वो खुद बताता है कितना पेमेंट आपको करना है। 2057 इनको पेमेंट की जरूरत पड़ी थी, तो पेमेंट आपको ऑनलाइन पे कर देना पड़ेगा। जैसे ही पेमेंट करेंगे, यहाँ पे आपको कहाँ गया वो पहले वाला पार्ट, यहाँ आपको एक नया टैब आ जाएगा। कहाँ पे? सेलर पैनल में, यहाँ रीसेलर पैनल के ऊपर OEM PANEL एक आ जाएगा और फिर आप मैन्युफैक्चरिंग बन जाएँगे। ये है पूरा OEM बनने का तरीका। ये पूरा प्रोसेस को जनरली एक महीने का टाइम पकड़ के चलिए। बोलिए, किसी को कुछ पूछना है, कोई डाउट है तो बताइए।
सर जैसे मैंने एक कंपनी खोली है मान लीजिए तो उसमें मैं डिफरेंट पार्ट्स लेके खाली असेंबल करके बेच बेच रहा हूँ तो उस केस में मैं ओईएम बन सकता हूँ?
हम्म। हाँ बन सकते हैं, आपके पास ट्रेडमार्क होना चाहिए।
ट्रेडमार्क ना।
और जो मैन्युफैक्चरिंग होता है, मतलब हाँ ट्रेड, आप तो रॉ रॉ मटेरियल खरीदते हैं, फिर आपको कुछ नहीं। हाँ तो आपका मैन्युफैक्चरिंग यूनिट होगा ना, आप जो मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, मतलब जो असेंबल्ड करते हैं, उसका पूरा डिटेल्स सब कुछ आपको सबमिट करना पड़ेगा। और उसके लिए जो भी लाइसेंस वगैरह है वो लाइसेंस आपको लेना पड़ेगा।
ठीक है। जी हाँ जी। तो अ, तो सर अभी कुछ आप सजेस्ट तो सर कुछ आप अभी सजेस्ट करते हैं कि हम किस चीज़ का खोलें अगर खोलना हो तो किसी ने अगर जैसे आपका एक्सपीरियंस
हो जाएगा। मैं ऐसे कैसे सजेस्ट करूँ, मैं तो बोलूँगा डेस्कटॉप कंप्यूटर का डिमांड ज्यादा है, खोल लीजिए।
वो नहीं खोलेगा बहुत महँगा है।
तो देखिए अभी वो आप ही खुद बोल रहे हैं महँगा है, तो ऐसा हम कैसे, आप फैक्ट्री बिजनेस आपका है, बिजनेस सजेस्ट में हम कैसे करते हैं? आपको किस बिजनेस में ज्यादा आइडिया है उसके हिसाब से आप बिजनेस खोलेंगे ना, बिजनेस का आइडिया हम कैसे देंगे।
हाँ जी हाँ जी। ठीक है सर।
चलिए, तो ये है हमारा पूरा प्रोसीजर OEM बनने का। इससे आप OEM बन सकते हैं। OEM यहीं पर खत्म नहीं होता है, OEM बनने के बाद आपको ब्रांड अप्रूवल करवाना पड़ता है, जिसके बाद हम आपको बताते हैं ब्रांड अप्रूवल कैसे कराते हैं। बोलिए संचित सर, कुछ डाउट्स आपका? संचित
सर इसमें जो मैन्युफैक्चरिंग एड्रेस और जीएसटी एड्रेस अलग हो सकता है?
मैन्युफैक्चरिंग एड्रेस और जीएसटी एड्रेस अलग हो सकता है ना। मेरा ऑफिस यहाँ पे है, मेरा मैन्युफैक्चरिंग एड्रेस दूसरी जगह पे, तो फिर वहाँ का लाइट बिल होना चाहिए मैन्युफैक्चरिंग साइड का।
लाइक वो रेंट पे है हमारा मैन्युफैक्चरिंग वाला तो।
तो रेंट पे है तो जिनका नाम, जिनके साथ आपका रेंट है वहाँ का लाइट बिल और आपका रेंट एग्रीमेंट वो भी रजिस्टर होना चाहिए, वो पाँच सौ के
ओके ओके। गवर्नमेंट गवर्नमेंट वाला।
हाँ गवर्नमेंट वाला, बराबर, तो हो जाएगा, फिर हो सकता है।
ओके सर।
ठीक है, ये होने के बाद फिर आपका ब्रांड अप्रूवल की बारी आएगी। ब्रांड अप्रूवल कैसे कराओगे? यहाँ से catalogue, product, add new offering. देखो catalogue, product, add new offering, यहाँ से आपको ब्रांड का अप्रूवल कराना पड़ेगा। कोई भी ब्रांड, जैसे कि हम मान लो प्लास्टिक चेयर लेते हैं, तो यहाँ पे सर्च कर दो प्लास्टिक चेयर। कैटेगरी कौन सा है इसका? ये वाला, ये कैटेगरी है, इसमें हमारा ब्रांड ऐड करवाना है। तो यहाँ पे सिलेक्ट में कोई ब्रांड ऐड मत करो, यहाँ पे डालो क्लिक here to add, बस यहाँ पे ब्रांड का नाम मान लो भगत टेक्नो एक ब्रांड है मेरा, भगत प्लास्टिक, ये हमारा एक ब्रांड है, हमने डाल दिया, कंफर्म। नीचे आएँगे प्रोसीड, इसके लिए हमें ट्रेडमार्क लगेगा, यहाँ पे ट्रेडमार्क का कॉपी डाल दो। वेबसाइट में आप नहीं भी डाल सकते, W W dot N A dot com भी डाल सकते, और अप्लाई फॉर ब्रांड पे क्लिक कर दो।
तो जिस जिस कैटेगरी में आप OEM बने हो, हर एक कैटेगरी के लिए आप इस तरीके से अप्लाई कर दोगे। यदि आपके पास ट्रेडमार्क है तो, यदि आपके पास ट्रेडमार्क नहीं है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको नीचे का ऑप्शन होगा, we are owner of the brand but don't have registered trademark, यहाँ पे क्लिक करने का। मुझे अभी यहाँ पे अप्लाई करने नहीं देगा क्योंकि मैं OEM पैनल मेरा क्लियर नहीं हुआ है। जब आपका OEM पैनल क्लियर हो जाएगा तो आपको सेकंड ऑप्शन में भी क्लियर करने के लिए देगा। तब आप विदाउट ट्रेडमार्क भी अपना ब्रांड लिस्टेड GEM पे करवा सकते हो। और यदि विदाउट OEM आप अपना ब्रांड लिस्टेड करवाना चाहते हो तो आपके लिए आपको ट्रेडमार्क फिर मैंडेटरी है। जैसे मैंने अप्लाई किया सेम उसी तरीके से आपको अप्लाई करना है। देखो मैं OEM नहीं हूं, फिर भी मैंने दूसरे किसी का ब्रांड अप्लाई कर गया हूं। Catalogue product search my offering, मेरे पास ट्रेडमार्क था। मोर ब्रांड या OEM रिक्वेस्ट, यहाँ पे देखो दो ब्रांड मेरा अप्रूव है, क्लास कोस्टर का और डोमेस्टिक प्लेट्स का। ये ब्रांड का मेरे पास ट्रेडमार्क था। ट्रेडमार्क देखो क्या आप लोग, इसी का मैं ट्रेडमार्क भी दिखाता हूँ। देखो TM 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 TM, ये मेरा ही कोई स्टूडेंट है, उनका ट्रेडमार्क है। देखो ये नहीं है ट्रेडमार्क का कॉपी, सॉरी ये ट्रेडमार्क नहीं है, हम्म, यहाँ पे मिल जाएगा, छोड़ो। ठीक है, मैं आपको यहाँ पे ट्रेडमार्क दिखाता हूँ इसका। ये ट्रेडमार्क सर्टिफिकेट है, ये देखो, ठीक है, ये है ट्रेडमार्क का सर्टिफिकेट जिसमें रिसिप्ट नंबर सब कुछ आपको लिखा रहता है सब प्रॉपर। ये ट्रेडमार्क किसके नाम से मिला है, ये इमेज है, कौन से ब्रांड का नाम पे मिला है, ये सब कुछ दिया हुआ है। ठीक है, और ये हम लोगों ने ब्रांड अप्रूवल कराया है। तो देखो दो ब्रांड हमने अप्रूवल करा दिया है। ट्रेडमार्क दूसरे किसी का है, यदि मेरे पास आया तो हम विदाउट OEM बने या वो विदाउट OEM बन के भी ब्रांड अप्रूवल हो सकता है। अब यदि आप देखेंगे डोमेस्टिक प्लेट या ग्लास कोस्टर किसी भी कैटेगरी में, तो ये ब्रांड आपको नजर आएगा। Catalogue product and new offering, कौन सा था ब्रांड? ब्रांड का नाम क्या था सर? बहुत, बहुत सारे ब्रांड है। हाँ ये था ग्लासिला, देखो आ गया है ना ब्रांड ये। अब इस ब्रांड में हम अपना नया प्रोडक्ट चढ़ा सकते हैं। इसका OEM जो इसका ट्रेडमार्क है उसने इसका OEM नहीं लिया है, फिर भी हमने उसका ब्रांड चढ़ा दिया। अब ये प्रोडक्ट यदि मैं यहाँ पे पब्लिश करता हूँ या आप लोगों में कोई भी इस प्रोडक्ट को पब्लिश करता है तो यही प्रोडक्ट OEM not verified होके आता है। यदि जिस दिन ये कंपनी OEM बन जाएगा GEM पे, उस दिन इसका प्रोडक्ट OEM वेरीफाइड बोल के आता आएगा।
तो वहाँ पे OEM वेरीफाइड और नॉट वेरीफाइड इसी वजह से आता है। जब कोई कंपनी OEM सिर्फ ट्रेडमार्क के बेस पे ब्रांड अपना अप्रूवल करा लेता है पर OEM नहीं बनता है, तो उसका प्रोडक्ट OEM not verified आता है। और यदि कोई OEM बन जाता है, OEM के बेस पे अपना ब्रांड अप्रूवल करवा के लेके आता है, तो फिर उसका प्रोडक्ट OEM वेरीफाइड होके आता है। क्लियर है? कोई डाउट्स है तो बताओ। तो ये था दो पार्ट जिसमें OEM बनना और ब्रांड रजिस्ट्रेशन, ये दोनों पार्ट यहाँ पे कवर हुए।